हेलो फ्रेंड्स, आज हम मारवाड़ के भाग तीन में अगले शासक राव जोधा के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि आपको ज्ञात है, हमने लास्ट भाग में इसके राव रणमल के बारे में अध्ययन किया था। राव रणमल का शासनकाल 1427 से लेकर 1438 तक मारवाड़ में रहा। दोस्तों, राव रणमल की हत्या चित्तौड़गढ़ दुर्ग में कुंभा के और राव चुंडा के द्वारा भारमली के सहयोग से करवा दी गई थी। तो राव रणमल जब चित्तौड़गढ़ दुर्ग में मरते हैं, उनकी हत्या होती है, उसके बाद राव जोधा भी उन्हीं के साथ वहीं थे। तो राव जोधा वहाँ से भगते हैं, मतलब मेवाड़ से भगते हैं, और किधर भगेंगे वो? मारवाड़ की तरफ। तो दोस्तों, आज हम अगला शासक पढ़ते हैं राव जोधा, जिनका शासनकाल 1438 से लेकर चौदह तक मारवाड़ में रहा। इनका आरंभिक जीवन देखते हैं, जब ये वहाँ से मेवाड़ से भगे और मारवाड़ कैसे पहुँचे। दोस्तों, ये मेवाड़ से भगते हैं और इनके पीछे पीछे राव चुंडा और कुंभा और कई मेवाड़ी सैनिक इनके पीछे आते हैं। लेकिन ये जब वहाँ से भगना स्टार्ट करते हैं तो ये मारवाड़ के एक आखिरी कोने में जिधर काहुनी गांव आता है, वहाँ जाकर ही ये शरण लेते हैं। तो ये मारवाड़ में कहाँ तक आ जाते हैं? काहुनी गांव में, और यहीं अपना ठिकाना बनाते हैं और यहीं से मारवाड़ के ऊपर अपना अधिकार रखते हैं। इसके बाद दोस्तों 1438 में ही मारवाड़ के मंडोर में किसका अधिकार हो जाएगा? राणा कुंभा का। राणा कुंभा मंडोर को अपने अधिकार में ले लेगा और मारवाड़ का ही शासक राव जोधा उसको बार-बार लेने का प्रयास करता रहेगा, लेकिन उसको लेने में सफल नहीं हो पाएगा। कई प्रयासों के बाद चौदह सौ तिरपन में जोधा मंडोर को लेने में सफल हो पाएगा और राव जोधा मंडोर को ही अपनी राजधानी बनाए रखेगा। इसके बाद दोस्तों आवल और बावल की संधि होगी। दोस्तों, ये आवल और बावल की संधि मारवाड़ और मेवाड़ के मध्य होती है। अब आपको पता है कि हंसाबाई रणमल की बहन थी और ये रणमल का पुत्र है राव जोधा। तो इसकी क्या लगी वो? बुआ। तो हंसाबाई देखती है कि इधर भी मेरा भांजा है और इधर भी मेरा पोता है, तो वो नहीं चाहती थी कि ये दोनों ही परिवारों में लड़ाई हो, मेवाड़ और मारवाड़ की। ये पूरा मैंने आपको मारवाड़ के इतिहास भाग दो में अच्छी तरह समझा रखा है। जिसने वो वीडियो नहीं देखा है, एक बार जाकर प्लेलिस्ट में उस वीडियो को देख सकता है।
तो दोस्तों हंसाबाई मध्यस्थता करेगी और आवल और बावल की संधि मेवाड़ और मारवाड़ के बीच में करवाएगी। इसको आवल और बावल की संधि इसलिए बोला जाता है क्योंकि एक तरफ आंवले के पेड़ थे, एक तरफ बबूल के पेड़ थे। तो जिस जगह पर यह संधि हुई तो उस पर एक तरफ आंवले के और एक तरफ बबूल के पेड़ होने की वजह से इसको आवल और बावल की संधि बोला गया। हंसाबाई मध्यस्थता करेगी और मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा का निर्धारण करवाते हुए इन दोनों रियासतों के बीच में लड़ाई बंद करवाने के लिए एक संधि कराएगी, जिसको बोला जाएगा आवल और बावल की संधि। दोस्तों, मेवाड़ महाराणा कुंभा और मारवाड़ के राव जोधा के मध्य यह संधि होती है। संधि के तहत राव जोधा ने अपनी पुत्री की शादी श्रृंगार चौरी का विवाह कुंभा के पुत्र रायमल से कर दिया था। जब इनके बीच में संधि होगी तो ये राव जोधा अपनी पुत्री का विवाह किसके साथ कर देगा? कुंभा के पुत्र के साथ। इस संधि के तहत पाली में सोजत के यहाँ मारवाड़ व मेवाड़ की सीमा का निर्धारण हो सका। तो दोस्तों, आपको याद रखना है आवल और बावल की संधि को अच्छी तरह से। इसके मारवाड़ में सामंत प्रथा। दोस्तों, आप, आप लोगों को जैसा कि विदित है, मारवाड़ में सामंत प्रथा की शुरुआत राव चुंडा के काल से ही हो गई थी, लेकिन फिर भी इसकी वास्तविक रूप से शुरुआत राव जोधा ने की। इसीलिए राव जोधा को सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। दोस्तों, इसी को वास्तविक संस्थापक क्यों कहा जाता है, इसके पीछे ये कारण है कि राव जोधा ने अपने प्रमुख व अपने प्रमुख सरदारों, पुत्रों और सरदारों के मध्य राज्य बांटने के कारण ही राव जोधा मारवाड़ में सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक कहलाया। और दोस्तों, इसी सामंत प्रथा की वजह से राव जोधा ने अपने पुत्र राव बीका को बीकानेर भेजा था और वहां पर बीकानेर राज्य की स्थापना करने के लिए कहा था। दोस्तों, सामंत प्रथा क्या होती है, इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, जो राजा होता है वो अपने सगोत्रीय व सकुलीय जो लोग होते हैं उनको कुछ जागीरें दे देता है अपने ही राज्य में और उनको कहता है कि आप इन जागीरों को चलाइए, मतलब इनसे इनसे जो राजस्व प्राप्त होता है उसको आप लीजिए और उस राजस्व को मेरे तक आप पहुंचाइए। तो दोस्तों, उस जागीरों पर अधिकार किनका हो जाता है? उस सामंत का। लेकिन वो सामंत किसके अधीन होते हैं? उस राजा के अधीन होते हैं। ये एक सामंत प्रथा होती है जो मध्यकाल में राजस्थान में चला करती थी। दोस्तों, राव जोधा ने सामंत प्रथा वास्तविक रूप से शुरू की थी और राव बीका इसी का एक उदाहरण मिलता है। और इसके कई पुत्र थे, इसके पुत्रों को इसने अलग-अलग जागीरें प्रदान की, इसीलिए इसको मारवाड़ में सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों, जोधपुर नगर व Mehrangarh durg की स्थापना। राव जोधा ने अब मंडोर को अपनी राजधानी नहीं रखा, उसने जोधपुर नगर बसाया और जोधपुर को अपनी राजधानी बनाया। चौदह सौ तिरपन में जब उसने वापस मंडोर जीता तब उसकी राजधानी मंडोर ही थी, लेकिन अब द्वितीय राजधानी कौन बना रहा है यहाँ पर? राव जोधा। और किसको बना रहा है अब? जोधपुर को। कब? चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में। तो दोस्तों आपको ये फैक्ट याद रखना है कि जोधपुर नगर कब बसा? चौदह सौ उनसाठ में। देखो दोस्तों, आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नगरों की सारी ही डेट याद रखनी है। मैं एक वीडियो इससे संबंधित लाऊंगा जिसमें राजस्थान के सभी महत्वपूर्ण नगर और उनकी स्थापना के वर्ष लिखे हुए होंगे और उनके उपनाम भी उसमें होंगे। मैं जल्दी इस वीडियो को लाने की कोशिश करूंगा। इसके बाद दोस्तों Mehrangarh durg, जब राजा ने एक नया नगर बसाया तो उसको सुरक्षा की दृष्टि से एक नए किले की भी ज़रूरत होगी, तो राव जोधा इसी कड़ी में एक किला भी बसाएंगे जिसका नाम है Mehrangarh durg. यह इसे ही जोधपुर का दुर्ग भी कहा जाता है। जोधपुर नगर में ही चिड़िया टूक पहाड़ी पर मेहरानगढ़ किला बनवाया। दोस्तों इस किले का हम डीपली विस्तृत रूप से अध्ययन अलग से मैं एक इसका वीडियो लाऊंगा, उसमें करेंगे Mehrangarh durg का। Mehrangarh durg में चामुंडा माता का मंदिर व नागणेची माता का मंदिर का निर्माण राव जोधा ने ही करवाया। दोस्तों Mehrangarh durg कौन बनवा रहा है यहाँ पर? राव जोधा। और इसके अंदर चामुंडा माता का मंदिर, दोस्तों आपको पता होगा सन 2008 में यहाँ चामुंडा माता मंदिर में बहुत तेज भगदड़ मची थी जिसमें कई लोगों की जानें गई थी। नवरात्रि का समय था। तो दोस्तों ये वही चामुंडा माता का मंदिर है। इसके अलावा यहाँ पर नागणेची माता का मंदिर जो कि राठौड़ों की कुल देवी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था राजस्थान में तीन मंदिर है। ये मैंने आपको राजस्थान मारवाड़ के इतिहास के भाग एक में बता रखा है, जिसने वो वीडियो नहीं देखा है एक बार प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो जरूर देखिए। तो Mehrangarh durg में चामुंडा माता का मंदिर और नागणेची माता का मंदिर का निर्माण राव जोधा ने ही करवाया। दोस्तों ये Mehrangarh durg है, आप यहाँ पर इसको चित्र में देख सकते हैं। दोस्तों इस Mehrangarh durg के बारे में एक बात और कही जाती है कि जब इसको हम ऊपर से देखते हैं टॉप व्यू से, तो यह भारत के नक्शे की तरह नज़र आता है। कैसा लगता है जैसे भारत का मैप हो। और दोस्तों इसको विस्तृत रूप से अध्ययन करने के लिए मैं एक वीडियो इसका अलग से लाऊंगा, क्योंकि इसके बारे में कई ऐसे फैक्ट है कि इसके ऊपर एक पूरा वीडियो बन सकता है। तो दोस्तों इसके लिए मैं एक वीडियो अलग से लाऊंगा। इसके बाद दोस्तों इनके महत्वपूर्ण फैक्ट देख लेते हैं। राव जोधा की हाड़ी रानी जसमादे ने जोधपुर में रानीसर तालाब बनवाया। कौन सा तालाब बनवा रही है जसमादे? रानीसर तालाब। इसके बाद दोस्तों राव जोधा के दो उत्तराधिकारी बने। राव जोधा के बाद इसके दो पुत्र जो इसके उत्तराधिकारी बने जोधपुर के अंदर, उनमें नाम मिलता है पहला राव सातलदेव। सातलदेव की मृत्यु के बाद इसी का दूसरा पुत्र जोधा का ही राव सूजा अगला शासक बना। तो दोस्तों, अगले वीडियो में मैं राव सातल देव, राव सूजा और अन्य कोई शासक, या तो राव गांगा है इसके बाद, तो राव सातल देव, राव सूजा और गांगा को लेकर उपस्थित होऊंगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।